हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं RVNL के बारे में, यानी कि रेल विकास निगम लिमिटेड के बारे में। और इस शेयर के बारे में बात करना बनता भी है क्योंकि अभी मैं आपको यहाँ पे जो रिटर्न प्रोफाइल दिखाऊंगा वो इतनी ज़्यादा है कि अब हर कोई इसमें इन्वेस्ट करने का सोच रहा है। यहाँ पे एक एनालिस्ट की पर्टिकुलरली रिपोर्ट निकल के आई है कि क्या इस लेवल पर हमें कल से इसमें पोजीशन बनानी चाहिए या फिर नहीं बनानी चाहिए, और अगर नहीं बनानी है तो फिर वो कौन से लेवल्स हैं जहाँ पे आप बाइंग कर सकते हो और टारगेट क्या है। एग्जैक्टली एक एक चीज़ मैं आपको इस वीडियो के थ्रू बताने वाला हूं, सो that आपकी जो हेल्प है वो अच्छे से हो जाए और आपको RVNL में क्या करना है क्या नहीं वो सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ जाए। तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगे, वीडियो अगर आपको काम की लगे तो लाइक जरूर करिएगा। चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी रिटर्न प्रोफाइल के बारे में। फ्राइडे की जो क्लोजिंग हुई करीबन पौने चार परसेंट के आसपास की, यानी कि three point seven seven percent के आसपास का अपसाइड मूवमेंट था। तिरसठ रुपये से सिक्सटी थ्री रुपीज़ से ऊपर के लेवल पर RVNL आपको मार्केट में ट्रेड करते हुए नजर आ जाएगा। ये शेयर अगर आप देखोगे तो एक महीने पहले चालीस पैंतालीस के रेंज में था, आज तिरसठ पे आ गया है। जैसे मैंने आपको बताया कि पाँच दिनों में पच्चीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं, मतलब अगर आप देखो तो तेरह रुपये का मूवमेंट है। पचास रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था और पाँच दिनों में ही तिरसठ रुपये से ज़्यादा के लेवल पे पहुंच गया। एक महीने के रिटर्न्स पिचहत्तर परसेंट से ज़्यादा हैं, सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा केवल और केवल एक महीने में। आप सोच पा रहे हो कि किस अकॉर्डिंग मूवमेंट आया है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। तो वहीं पिछले छः महीने में सौ परसेंट से ज़्यादा है, डबल हो गया है, यानी कि आधी साल में ये शेयर आपको डबल होते हुए नजर आ रहा है। तीस पैंतीस के आसपास नजर आता था, तिरसठ के आसपास नजर आ रहा है। अभी भी इसमें चीज़ें जो है वो बहुत ही सारी चलती हुई नजर आ रही हैं। एक बार इसका मैं की मैट्रिसेस दिखाऊं तो आपको और ज़्यादा क्लैरिटी मिल जाएगी। आप यहाँ पर देखो कि सेक्टर का पी अभी बाईस है और इतना मूवमेंट आने के बाद भी इस शेयर का जो पी है वो आपको टेन पॉइंट सेवन सिक्स नज़र आता है, यानी कि अपने सेक्टर से आधे पी पर ट्रेड कर रहा है। अभी भी आपको बहुत ही ज़्यादा चीपर लेवल पर ये मिलते हुए नज़र आ रहा है। ऐसा यहाँ पे अगर हम केवल पी को देखें तो ऐसा नज़र आता है। वहीं डिविडेंड यील्ड आप देखो सेक्टर में एक परसेंट भी नहीं है, लेकिन यहाँ पे आपको तीन परसेंट की डिविडेंड यील्ड मिल जा रही है और हंड्रेड परसेंट यहाँ पे एनालिस्ट रिकमेंड कर रहे हैं कि आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में पोजीशन बनानी चाहिए और ये लॉन्ग टर्म के हिसाब से है। एक बारी फाइनेंशियल ट्रेंड में आपको दिखाऊं तो चीज़ें और ज़्यादा क्लियर होते हुए नजर आएंगी।
आप यहाँ पे देखो कि कंपनी में, मैं ये नहीं बोलूँगा कि प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत तगड़ी ग्रोथ है, ऐसा नहीं है, लेकिन रेवेन्यू आप यहाँ पे देखो शार्पली इंक्रीज कर रहा है। पिछले चार साल का ट्रेंड मैं आपको दिखा रहा हूँ तो रेवेन्यू बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है। वहीं जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी कंपनी की कॉन्टीन्यूअसली इंक्रीज ही हो रही है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो रिपोर्ट निकल के आई है वो क्या है। अब यहाँ पे देखो एक डायरेक्टली रिपोर्ट मैंने दिखाई है, यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे बताया गया है कि अभी 63 या 64 के भाव पर इसमें पैसे लगाने की सलाह नहीं दूंगा। एनालिस्ट की रिकमेंडेशन है। कभी नीचे मिले तो पचास रुपये का स्टॉप लॉस लगाकर आप इसे कहीं पर भी खरीद सकते हैं और होल्ड भी कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पे प्रॉपर तरीके से बताया गया है कि थोड़ा सा जो आरएसआई है वो बढ़ चुका है और हायर लेवल पे आ गया, तो कंसोलिडेशन थोड़ा सा देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर ये नीचे के लेवल पे आपको मिल जाए तो पचास रुपये का स्टॉप लॉस लगाओ और इसको होल्ड भी कर सकते हो। और यहाँ पे बताया गया है कि इस स्टॉक में काफ़ी तेजी है, थोड़ा नीचे आना चाहिए। जैसे ही मैंने आपको बताया पिछले छः महीने में ही सौ परसेंट के कम से कम बावन से पचपन रुपये के भाव तक आ जाए तो यहाँ पे आप खरीद सकते हो, पचास रुपये का स्टॉप लॉस लगा सकते हो और इससे नीचे अगर बंद होता है तो फिर परेशानी हो सकती है। इसके अलावा कोई भी दिक्कत नहीं है, ये बेहतर हो जाएगा। तो इस रिपोर्ट में एग्जैक्टली आपको एक एक लेवल के बारे में बता दिया कि आखिर अगर आपको ये जो शेयर है वो पचपन से या बावन रुपये तक मिलता है तो आप नो डाउट इसको खरीद लो और पचास रुपये का स्टॉप लॉस मेंटेन कर दो। लेकिन अगर पचास रुपये से नीचे के लेवल पे चला जाता है तो थोड़ी बहुत इसमें और ज़्यादा गिरावट हो सकती है, लेकिन आप इसको होल्ड करके रख सकते हो। लेकिन अभी का जो लेवल है वो थोड़ा हायर साइड पे नज़र आता है। तो ये एक रिपोर्ट हो गई। अब मैं आपको लेके चलता हूँ कि आखिर दूसरी रिपोर्ट क्या निकल के आती है। यहाँ पे देखो तो rail Vikas Nigam shares cracks up to eight percent as trader book profit. यानी कि अगर आप देखोगे तो जिस अकॉर्डिंग मैंने आपको रिटर्न्स दिखाए हैं तो यहाँ पे आपको जो आने वाला टाइम है उसमें क्या होगा कि थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन देखने को मिलेगा, थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि यहाँ पे जो ट्रेडर्स हैं जैसे कि पाँच दिन में ही पच्चीस परसेंट के रिटर्न्स हैं और यहाँ पे एक महीने में पिचहत्तर परसेंट के रिटर्न्स हैं, तो जो ट्रेडर्स हैं वो तो प्रॉफिट बुक करेंगे ही डेफिनेटली। तो यहाँ से करीबन करीबन आठ परसेंट का जो कंसोलिडेशन है या फिर आपको यहाँ पे गिरावट है वो देखने को मिल सकती है। और इस रिपोर्ट में पूरी तरीके से बताया भी गया है कि आप जो पचास रुपये के लेवल हैं उस पर फ्रेश एंट्री ले सकते हो। अगर और ज़्यादा डिप आती है तो पैंतालीस रुपये पर भी जा सकते हो, चालीस रुपये का स्टॉप लॉस आप यहाँ पे लगा के चल सकते हो। अस्सी रुपये से सौ रुपये तक के लेवल आपको आने वाले दस से बारह महीने के अंदर देखने को मिल जाएंगे। तो मेरे ख्याल से मैंने इस रिपोर्ट में या इस वीडियो में सारी चीज़ें कवर कर दी जो कि आपको पता होनी चाहिए। और यहाँ से मैंने आपको बता भी दिया कि कितनी गिरावट हो सकती है, कहाँ-कहाँ तक लेवल्स जा सकते हैं, शॉर्ट टर्म में क्या है और लॉन्ग टर्म में क्या है।
अब हम बात कर लेते हैं अपने दो स्टॉक के बारे में जो कि यहाँ पे आपको कॉर्पोरेट एक्शन दिखाते हुए नजर आने वाले हैं। कंपनी का नाम निकल के आता है इजी ट्रिप प्लानर लिमिटेड। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कंपनी ने दो सौ छियासठ परसेंट, टू सिक्सटी सिक्स परसेंट के जो रिटर्न्स हैं वो यहाँ पे बना के दिए हैं जब से लिस्टिंग हुई है, और एक साल भी नहीं हुआ है। और कंपनी का फंडामेंटल्स आप देखोगे बहुत ज़्यादा बेहतरीन नज़र आते हैं, स्पेशली अगर हम प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करें डबल ट्रिपल होती हुई नज़र आ रही है। कंपनी यहाँ पे आपको दो कॉर्पोरेट एक्शन एक साथ दिखाते हुए नजर आ रही है, यानी कि 21 नवंबर एक्स डेट है और यहाँ पे आपको जो स्प्लिट है वो देखने को मिलेगा पहले तो वन रेशियो टू का, फिर बोनस आपको देखने को मिलेगा थ्री रेशियो वन का, यानी कि दो कॉर्पोरेट एक्शन एक साथ। अब यहाँ पे बात करते हैं अपने अगले स्टॉक के बारे में, तो वो निकल के आता है हिंदुजा ग्लोबल सॉल्यूशन। इसके भी रिटर्न प्रोफाइल लॉन्ग टर्म के हिसाब से अच्छी है, बारह सौ पचहत्तर छिहत्तर के आसपास मार्केट में ट्रेड करते हुए नजर आता है। इसके अगर हम फाइनेंशियल ट्रेंड देखें तो बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव तो नहीं है, लेकिन इस साल बहुत अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला है, चाहे हम रेवेन्यू के बारे में बात करें या फिर प्रॉफिट के बारे में बात करें तो। अब यहाँ पे ये जो कंपनी है वो आपको दिसंबर में कॉर्पोरेट एक्शन दिखाएगी और जो इसका डिविडेंड निकल के आता है वो निकल के आता है पाँच रुपये पर शेयर का। अब हायर प्राइस साइड आपको यहाँ पे देखने को मिलती है तो उसके हिसाब से जो डिविडेंड है वो थोड़ा सा मुझे कम लगता है, लेकिन फिर भी कंपनी अच्छी है तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे सारी चीज़ों को कंसिडर करने के बाद इसको देख के चल सकते हो। तो बाकी सारी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो के थ्रू बता दी है, सारे स्टॉक्स के बारे में एग्जैक्टली लेवल्स बता दिए हैं। बाकी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा, चैनल पर अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।